हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग अपने घर में अच्छे से होंगे और स्वस्थ भी होंगे। तो आज मैं पढ़ाऊँगी कक्षा तीन से पाठ चार, मन करता, जो कि कंटिन्यू प्रश्न उत्तर है। पहले भी मैंने इस चैप्टर के प्रश्न उत्तर कराए हैं, अब हम उसके आगे के प्रश्न अभ्यास करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है सोचो और बताओ। आपकी किताब से ही लिया है, सोचो और बताओ। सोचना है और आप, आपको बताना है। तो प्रश्न है, सूरज आसमान में दौड़ क्यों लगाता होगा? सूरज आसमान में दौड़ क्यों लगाता होगा? सोचिए, इसका उत्तर लिखेंगे, संसार को प्रकाश मिल सके इसलिए सूरज रोज आसमान में दौड़ लगाता होगा। मतलब सारी दुनिया को क्या मिल सके? उजाला मिल सके, रोशनी मिल सके, इसलिए सूरज आसमान में दौड़ लगाता होगा। प्रश्न दो है, चिड़िया शोर क्यों मचाती होगी? जो चिड़िया हैं वह क्यों शोर मचाती होंगी? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, चिड़िया पेड़ों पर उछल कूद करके खुश होती होंगी। मतलब चिड़िया पेड़ों पर उछलती होंगी, कूदती होंगी, तो उछल कूद करके वह क्या होती हैं? खुश होती होंगी, इसलिए शोर मचाती होंगी। उन्हें मज़ा आता होगा, खुशी मिलती होगी, तो वह उछल कूद करके शोर मचाती होंगी। प्रश्न तीन है, चंदा तारों पर क्यों अकड़ता होगा? अब जो चंदा है आसमान में आप देखते हैं ना, रातों में चांद निकलता है, तो वह तारों पर क्यों अकड़ता होगा? तो इसका उत्तर है, चंदा बाकी तारों से बड़ा। देखा ना, चांद जो है वह छोटे छोटे तारों से क्या होता है? बड़ा होता है। वह ज़्यादा चमकदार और ज़्यादा रोशनी देता है, इसलिए अकड़ता होगा। तो इसका उत्तर लिखेंगे हम, चंदा बाकी तारों से बड़ा व ज़्यादा चमकदार है, इसलिए अकड़ता होगा। इसलिए जो चंदा है वह अकड़ता होगा क्योंकि तारों से वह क्या है? बड़ा व ज़्यादा चमकदार, रोशनीदार, रोशनी देता है, इसलिए वह तारों पर अकड़ता होगा। अब प्रश्न चार है, दादा घर में कैसे धौस जमाते होंगे? दादा, देखा नहीं आपके घर में दादाजी बड़े होते हैं, वह कैसे धौस जमाते हैं, मतलब डांटते हैं। धौस जमाना अलग होता है बेटा, ये डांटना भी अलग है। अब धौस मीन्स कैसे गुस्सा होते हैं या नाराज होते हैं या आप पर क्या चलाते हैं। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, दादा घर में शरारत करने को मना करके कहीं आने जाने पर रोक लगाकर धौस जमाते होंगे। मतलब जो हमसे बड़े होते हैं वो क्या करते हैं, हम कहते हैं हमसे कि शरारत मत करो, और कहीं आने जाने पर रोक लगाते हैं जब हम शैतानी करते हैं। तो इस प्रकार से ये सब चीज़ें नहीं करने के लिए मना करते हैं, तो इसलिए धौस इस प्रकार से वह हम पर धौस जमाते होंगे। तो गृह कार्य आपके लिए रफ कॉपी में लिखना है आपको और इसे याद करना है, याद भी करके रखिएगा इसे। Thanks, take care.